सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। मैं शमशेर सिंह विरक आप सभी का स्वागत करता हूं FARMING GYAN चैनल में। किसान भाइयों, जो पिछले पंद्रह दिनों में धान की खरीद हुई है, इसके जो भाव थे इनमें क्या उतार और चढ़ाव देखने को मिले हैं, आप लोग यह वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ एक रिपोर्ट व जानकारी साझा करने वाला हूं, जिससे आप लोगों को पूरा अंदाज़ा होगा कि इसके भाव में क्या उतार और क्या चढ़ाव देखे जा सकते हैं, यानी तेज़ी और मंदी की रिपोर्ट पेश करने वाले हैं। जैसे कि किसान भाई, धान की कटाई का समय बिल्कुल ज़ोरों पे चल रहा है। हर किसान भाई के मन में होता है कि उसकी फसल का भाव जो है अच्छा मिले, ज़्यादा मिले, जैसे कि ज़्यादा आमदनी हो। तो किसान भाइयों, जो धान का बाज़ार होता है, मार्केट होती है, इसका अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल होता है, यानी तेज़ी मंदी का। तो कल कुछ और भाव, आज कुछ और भाव होते हैं, मार्केट ऐसा ही होता है। तो किसान भाइयों, आप इस रिपोर्ट को ज़रूर देखें अंत तक। अगर आप धान की खेती करते हैं, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खेती से संबंधित जुड़े सभी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास वाली घंटी को ज़रूर प्रेस कर लें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पंजाब की हलचल की। 1509 धान का भाव था। पिछले से पिछले हफ्ते की बात करें तो पातड़ा मंडी में 1509 का भाव था, जो वो टॉप तैंतीस सौ रुपये को देखने को मिला था, जो इस हफ्ते बढ़कर यह तैंतीस सौ पंचानवे हो गया। ये धान समाना मंडी में बिका था, इसमें पंचानवे रुपये की तेज़ी दर्ज की गई है। ग्यारह इक्कीस धान का भाव पंजाब की मंडियों में ग्यारह इक्कीस अगर बात करें तो कोई इसमें ज़्यादा तेज़ी देखने को नहीं मिली है किसान भाइयों, और आवक भी थोड़ा कम ही देखने को मिली है। हरियाणा में 1509 का रेट की अगर बात करें तो हरियाणा की मंडियों में किसान भाइयों 1509 की ज़बरदस्त आवक हुई है और भाव में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। 1509 की बात करें तो बोली में ये तैंतीस सौ दस रुपये टॉप भाव देखने को मिला, जो इस हफ्ते बढ़कर ये तैंतीस सौ इकसठ रुपये तक पहुंच गया। इसमें इक्यावन रुपये की तेज़ी देखने को मिली। हरियाणा ग्यारह इक्कीस का रेट जैसे, हालांकि ग्यारह इक्कीस धान की ज़्यादा आवक नहीं देखने को मिली है, लेकिन जो भी इक्का दुक्का जगह पर यह धान बिका है काफ़ी प्रभावित करने वाले भाव रहे हैं। नए ग्यारह इक्कीस टॉप बोली जो है पैंतीस सौ एक रुपये लगी, जो कि गन्नौर मंडी में देखने को मिली थी। हालांकि शनिवार को ग्यारह इक्कीस धान के तैंतीस सौ रुपये के आसपास भाव देखने को मिले हैं। अभी ये कहना काफ़ी जल्दबाजी होगी कि ग्यारह इक्कीस का स्थायी भाव क्या रहने वाला है, लेकिन जो भी अब तक माहौल मंडियों में देखने को मिल रहा है उसको देखते हुए पैंतीस सौ रुपये के ऊपर भाव यानी ग्यारह इक्कीस को कोई बड़ी बात नहीं है कि हो जाए। अगर सत्रह अठारह की बात करें तो कुछ खास इसमें आवक नहीं देखने को मिली है। भाव जो लगे इसमें बत्तीस सौ रुपये से लेकर बत्तीस सौ साठ, उनको ये देखकर लगता है कि सत्रह अठारह का भाव भी ग्यारह इक्कीस से ज़्यादा कम नहीं रहेगा। PB1 धान का रेट की अगर बात कर ली जाए तो PB1 धान में कुछ खास तेज़ी अब तक नहीं देखने को मिली है। जहां तक पिछले हफ्ते की बात करें तो अट्ठाईस सौ रुपये से लेकर उनतीस सौ पचास टॉप भाव चल रहे हैं और ये कहा जा सकता है कि फ़िलहाल बाज़ार नरम है। चावल के भाव को देखकर आगे ये तीन हज़ार के प्लस के भाव की उम्मीद जताई जा रही है। डीपी dhan ka rate, DP धान में ख़ास तौर पर इस बार पिछले सीज़न के मुकाबले उतना उत्साह नहीं देखने को मिल रहा है। हमने सीज़न में शुरू में बताया था कि चावल के भाव को देखकर ये लगता है कि इसका भाव ग्यारह इक्कीस धान के भाव को पार करना मुश्किल है। त्योहारों के सीज़न में हालांकि थोड़ी तेज़ी की उम्मीद की जा सकती है। फिलहाल डीपी के भाव में अट्ठाईस सौ रुपये, उनतीस सौ रुपये के आसपास चल रहे हैं। बासमती बासमती तीस का रेट, बासमती जो है तीस नंबर के इस सीज़न में अब तक आवक देखने को नहीं मिली है। चावल के भाव को देखते हुए पाँच हज़ार के भाव की उम्मीद की जा सकती है। सुगंधा और सरबती का रेट, सुगंधा और सरबती फ़िलहाल तेज़ी दिखा रहे हैं। सत्ताईस सौ के आसपास के भाव सुगंधा में आम है और उत्तर प्रदेश की मंडियों में सरबती दो हज़ार रुपये से लेके बाईस सौ पचास की रेंज में घूम रहा है। सुगंधा में सत्ताईस सौ के ऊपर भाव की उम्मीद कम ही लग रही है। जैसा कि आप सबको पता होगा कि बासमती चावल ज़्यादातर विदेशों में निर्यात होता है, निर्यात समुद्री जहाज़ों के द्वारा किया जाता है। लेकिन कुछ महीनों में जहाज़ों का जिन कंटेनरों में लाद कर चावल निर्यात होता है उनका किराया बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिस वजह से चावल के भाव में थोड़ा झटका लगा है। निर्यात में रुकावट भी आ रही है और सरकार इस दिशा में काम भी कर रही है। किसान भाइयों, जो मैंने आप लोगों को तेज।